Welcome to PW. आज की इस फाउंडेशन सीरीज में हम ये देखेंगे कि बेसिकली partial fractions को शॉर्टकट मेथड से हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो आज इस वाले इसमें हम सिर्फ पार्शियल फ्रैक्शन के पहले मेथड को बताएंगे, दूसरा मेथड आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा, तीसरा मेथड आपको अगले वीडियो में मिलेगा। तो इस तरह से आप सारे वीडियोस देखते जाएंगे तो आप partial fractions के अलग-अलग मेथड्स को सीखते जाएंगे। तो इसमें पहला मेथड क्या है मेरा कि जब भी हमारे पास लीनियर फैक्टर्स होंगे तब हम उनको कैसे सॉल्व करेंगे। तो पहले मेथड को मैं 20 मिनट में आपको समझाता हूं क्योंकि आपके पास समय भी बहुत कम है और उस 20 मिनट में आप पार्शियल फ्रैक्शन के इस पहले मेथड को सीख जाएंगे, क्योंकि जो हमारी फाउंडेशन की सीरीज है उसमें हम आपको बड़े आराम से सिखा रहे हैं। तो यहाँ पर हम मेथड नंबर वन देखते हैं, इसके बाद आएगा मेथड नंबर टू, इसके बाद आएगा मेथड नंबर थ्री, इसके बाद आएगा मेथड नंबर फोर। तो हम सारे मेथड्स को देखेंगे अच्छे तरीके से, क्योंकि हमने इससे पहले जो वीडियो बनाए थे उसमें ट्रिग्नोमेट्री के बारे में आपको जोर दिया था, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री बहुत जगह यूज होती है फार्मूलों के बीच में। कहीं कहीं हम क्वेश्चंस कर रहे होते हैं, अचानक हमें कॉस टू एक्स का फार्मूला आ जाता है, अचानक साइन ए प्लस बी का फार्मूला आ जाता है, तो वो सारी चीजों को हमें देखना है, राइट। तो इस वीडियो में लेकिन हम ट्रिग्नोमेट्री नहीं बताने वाले हैं, इस वीडियो में हमारा काम है बेसिकली partial fractions को सॉल्व करना। तो यहां देखो पहला मेथड मैंने क्या लिया है, लीनियर फैक्टर्स। अगर आपके पास कोई लीनियर फैक्टर्स आते हैं तो हम उनको कैसे सॉल्व करें ये हमें देखना है। तो यहां देखते हैं क्या है हमारा काम। तो हमारे पास हुआ है एक्सप्रेशन, ये हमारा क्या है, ये एक्सप्रेशन है। बड़े ध्यान से समझें, जिस भी बच्चे को प्रॉब्लम हो बहुत बेसिक में वो यहां से समझ सकता है। तो यहां देखो हम कैसे सॉल्व करेंगे। एक तो मैं आपको मेथड बताता हूं और मेथड के बाद मैं इसके शॉर्टकट भी बताता हूं। तो एक एक मेथड हम धीरे धीरे से करेंगे, 20-25 मिनट का वीडियो बना के ज्यादा अच्छा रहेगा, रेदर देन मैं एक बार में ही सारे मेथड बता दूंगा तो वो सत्यनारायण की कथा हो जाएगी, वो फिर से आप एक कॉपी बना के रख लोगे। तो धीरे धीरे सीखें, वही हमारे इस वीडियो का मकसद है। चलिए देखते हैं तो कैसे सॉल्व करेंगे, यहां समझते हैं। तो हमारे पास क्या है, five x minus four upon x square minus x minus two, ये तो देखो यहां पर ये हमारे पास अभी क्वाड्रेटिक टर्म है। ये कैसा टर्म है हमारे पास, क्वाड्रेटिक टर्म है, राइट। इस क्वाड्रेटिक टर्म को हम चेंज कर लें किसमें, लीनियर फैक्टर्स में।
अगर मैं इसको लीनियर फैक्टर में बदल लूंगा तो मैं यहां पर पार्शियल फ्रैक्शन लगा पाऊंगा। अब क्यों लगाऊंगा, कैसे लगाऊंगा, ये मैं अभी आपको वीडियो में बताता हूं। थोड़ा आप पेशेंस रखिए क्योंकि बहुत शॉर्ट वीडियो है तो मुझे सारी बात अपनी खत्म भी करनी है। ये आ गया, तो कैसे देखते हैं अब यहाँ पर क्या किया मैंने, five x minus four upon, इसके फैक्टर कर लो। तो फैक्टर कैसे करेंगे, देखो यहाँ पर x square minus two x plus x minus two, क्या आया देखो, x x minus two plus one x minus two, क्या मिल गया, x प्लस वन और x माइनस टू। ये आ गए हमारे फैक्टर, और ये किस में आ गए हमारे लीनियर फैक्टर्स में कन्वर्ट हो गए। तो लीनियर फैक्टर्स में मैं कन्वर्ट कर दिया, क्या मिल गया, x प्लस वन और x माइनस टू। ध्यान से देख सकते हैं, क्लियर है इतना बात। तो हमारे ये लीनियर फैक्टर में बदल गए। जब हमारे ये लीनियर फैक्टर्स में बदल गई हैं, इसका मतलब ये हुआ, ये पहला मेथड है। मेथड नंबर वन क्या कहता है, अब यहां ध्यान से देखना। मेथड नंबर वन क्या बोलता है, देखो यहां पर f x upon x minus a, x minus b, x minus c, बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं, x माइनस एक्स एन, ये दिया गया है, राइट। इससे ये पता चलता है कि यहां पर बहुत सारे लीनियर फैक्टर्स हैं और एफ एक्स को भी क्या होना होगा, लीनियर होना होगा, और ये भी सारे कैसे फैक्टर हैं, लीनियर फैक्टर्स हैं। ये बड़ा काम आएगी ये, राइट। तो इसको देखो कैसे करेंगे। तो पार्शियल फ्रैक्शन का मेन उद्देश्य क्या होता है, मैंने कई बार पेड बैच में भी पढ़ाया है, यूट्यूब पे भी बताया हुआ है आपको। पार्शियल फ्रैक्शन का सीधा सा मोटो है क्या, कि अगर हमारे पास यहां प्रोडक्ट में टर्म लिखे हुए हैं, किसमें लिखे हैं, प्रोडक्ट टर्म, तुमको ऐसे समझना है, यहां सारे टर्म किसमें है, प्रोडक्ट में, डिवाइड में जो है, इन सारे टर्म को मैं किसमें बदल दूं, प्लस और माइनस में। यही काम क्या करता है हमारा, partial fractions करता है। तो पार्शियल फ्रैक्शन का काम क्या है कि अगर हमारे पास टर्म मल्टीप्लिकेशन में डिनोमिनेटर के अंदर है तो ये चेंज द प्लस और माइनस टर्म, कि हमारे पास टर्म किसमें है, मल्टीप्लाई में डिनोमिनेटर में, देन चेंज, और टूल कौन सा है चेंज करने का हमारे पास, पार्शियल फ्रैक्शन, इसलिए बहुत यूज होता है हर जगह। तो वो किसमें आ गया, प्लस एंड माइनस में, या तो प्लस में आ जाएगा या माइनस में आ जाएगा। समझ में आया? तो हमें ये काम partial fractions में करना होता है और ध्यान रखना है मेथड नंबर वन क्या है, ऊपर या तो लीनियर टर्म होगा, और भी लिख देता हूं, या और कांस्टेंट टर्म होगा। क्लियर है? अगर ये हमारे पास है तो हम पार्शियल फ्रैक्शन के मेथड नंबर वन को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखते हैं कैसे इस्तेमाल करेंगे, समझते हैं थोड़ा सा। तो यहां देखो हमें क्या मिल रहा है, five x minus four upon, लिख लो अब क्या आएगा, x plus one x minus two, ये आ गया। तो इसको ब्रेक कैसे करते हैं, देखो मैं पहले जनरल वाला ब्रेक करता हूं। यहां देखो लिख के एफ एक्स अपॉन क्या था, एक्स माइनस ए और एक्स माइनस बी, अभी दो ही ले लेते हैं, राइट। तो क्या बनेगा देखो, a upon x minus a, ऐसे ब्रेक करना है, plus b upon x minus b. अगर तीन टर्म होते फॉर, ये तो टू टर्म्स के लिए है, सब लिख देता हूं जिससे कि आप नोट्स बना लेना। अब थ्री टर्म्स के लिए क्या होगा, मान लो थ्री टर्म्स आ गए, तब क्या करेंगे देखो, f x upon x minus a x minus b x minus c. तो डोंट पैनिक, क्या आएगा, a upon x minus a b upon x minus b c upon x minus c, यह हो जाएगा। इसी तरह से हम ब्रेक करते चले जाते हैं, चाहे कितने भी लीनियर टर्म्स आ जाए, इतना ध्यान रखना है, राइट। अगर ये ध्यान है हमें तो अब ए और बी की वैल्यू निकालनी है, because where a b c are constant. Clear? तो कैसे निकालेंगे देखो, मेथड क्या कहता है, मेथड कहता है a upon x plus one, अभी मैं थोड़ा मेथड बता रहा हूं इसलिए टाइम लग रहा है, एक्स माइनस टू, राइट। तो देखो इसको फास्ट जल्दी से अगर मैं ए और बी की वैल्यू निकाल लेता हूं, इसका मतलब हमारा काम बन जाएगा। तो कैसे निकालेंगे देखो, ए कैसे निकलेगा, यहां देखो ए बराबर क्या आएगा, this term swap the term, ये टर्म इसे दे दो, ये टर्म इसे दे दो, स्वैप कर दो, राइट। तो कितना आ गया देखो, ये बहुत शॉर्टकट पड़ेगा आपको, ये आ गया। बी क्या आएगा, five x minus four upon x plus one, तो ये कितना मिल गया, एक्स बराबर। अब देखो क्या करेंगे, यहां पर भी एक्स, यहां देखो जब मैंने क्या किया, स्वैप किया टर्म को कि एक्स प्लस वन वाले को एक्स माइनस टू दे दो, एक्स माइनस टू को एक्स प्लस वन दे दो, राइट। हमने कैप बदल दी, मतलब दो आदमी है उनके ऊपर अलग अलग कैप रखी हुई है, और एक कैप मैंने इसको दे दी, ए की कैप बी को दे दी और बी की कैप ए को दे दी, लेकिन जो मेन है आपका सर है वो तो सेम रहेगा ना, क्या बदली है बस आपने, राइट। तो यहां पर देखो x प्लस वन था तो x बराबर कितना आ जाएगा, minus one. X minus two बराबर जीरो है तो x बराबर टू आ जाएगा। आंसर निकल आया तो a बराबर क्या आया देखो, minus five minus four upon minus one minus two, तो कितना आ गया minus nine upon minus three, कितना मिला थ्री। ए कितना निकल आया थ्री, देखो कितने जल्दी आ गया, वरना इसको एलसीएम लेके करना पड़ता, वो नहीं करना है, वो लगाओगे टाइम लगेगा। कितना आया two into five minus four upon two plus one, तो कितना आ गया सिक्स अपॉन थ्री, तो कितना मिला हमें टू मिल गया। तो ए की वैल्यू भी निकल आई और बी की वैल्यू भी निकल आई। तो अब देखो क्या करना है, अब रख देते हैं five sorry five x minus four upon x plus one x plus two की जगह हम क्या रख सकते हैं, ए की value three, three upon x plus one plus two upon x minus two. आ गया पार्शियल फ्रैक्शन। तो इस तरह से करोगे तो घबराओगे भी नहीं और जल्दी हो भी जाएगा आपका, राइट। तो ये हमने आंसर लिख दिया इसका। समझ में आ गया होगा कि अगर मुझे कभी भी लीनियर फैक्टर आए तो हमेशा ही ऐसे ही ब्रेक कर लेते हैं, राइट। अब देखो यहां पर, तो अब मान लो यहां पर हम रूल लिख देते हैं, तो ए क्या होगा, यहां देखो मैं इसका रूल लिखता हूं, ए क्या होगा, ए होगा, इस वाले के लिए लिख रहा हूं पहले, ए क्या होगा, f x upon x minus a, x बराबर ए पर, ये बी लिख दो यहां, राइट। बी क्या होगा, रिवर्स कर दो, एफ एक्स अपॉन यहां एक्स माइनस ए ले लो और यहां एक्स बराबर बी ले लो, यही इसके क्या निकल आएंगे, आंसर निकल आएंगे। तो होपफुली आप समझ गए होंगे, ज़्यादा समझाने की इतना ज़रूरत नहीं है कि ऑलरेडी ट्वेल्थ में पढ़ के आए हैं। मैं तो बस आपको यहाँ पर एक फाउंडेशन दे रहा हूँ कि अगर दिक्कत आती है तो आप इस ढंग से कर लेते हो और ये लीनियर फैक्टर ब्रेक हो जाते हैं, राइट। <coughs> अब मान लो दो टर्म आ गए, तब कैसे करेंगे, देखो यहाँ पर दो टर्म के लिए मैं फार्मूला लिख देता हूँ, एफ एक्स जो बनाया हुआ है, x minus a, x minus b, x minus c, तो क्या बनेगा देखो, a upon x minus a, b upon x minus b, c upon x minus c, यही होगा। अब मैं क्या करूं, ए की वैल्यू निकाल लेता हूं, ए की वैल्यू क्या आएगी, तो देखो अब क्या करना है, ए को छोड़ के सारे दे दो, यहां जो एफ एक्स लिखा है ये लिख लो, डिवाइड, इसको छोड़ दो और दोनों हो गए, और कितने पर, एक्स बराबर ए पर। बी क्या होगा, एफ एक्स अपॉन, अब वो वाला छोड़ दो, पहला और तीसरा दे दो, और कितने पर, x बराबर b पर। c क्या होगा, f x upon x minus a x minus b, कितने पर, x बराबर c पर। तो यही क्या निकल आएंगे, सारे कॉफिशिएंट निकल आएंगे। समझ में आ गया? तो one of the powerful shortcut कि आप अगर लीनियर फैक्टर हैं, ऊपर भी लीनियर है और नीचे भी लीनियर है, तो आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हो, ऐसे घबराने की कोई बात नहीं है। तो मैंने आपको टेक्निक और ट्रिक दोनों बता दिए। एक क्वेश्चन और देखते हैं जिससे कि हमारा दिमाग में क्लियर रहे पिक्चर। अब कांस्टेंट का देख लेते हैं। यहां देखो, अब ये आ गया, देखो अब डायरेक्ट करेंगे तो a upon one minus x, b upon one plus x, ये बन गया। तो यहां देखो अब a क्या आएगा, a बराबर this term upon this term, right, और कितने पर, x बराबर वन पर। b क्या आएगा, this term upon this term, कितने पर, माइनस वन पर। अब a और b की वैल्यू निकाल लो, आंसर आ जाएगा। तो a क्या आएगा, टू बाई टू, तो कितना मिल गया, वन। b क्या आएगा, टू अपॉन टू, यहां भी देखो, यहां भी क्या मिलेगा, माइनस वन रखेंगे तो ये प्लस वन हो जाएगा, टू अपॉन टू, तो कितना आ गया, वन। ए और बी दोनों वन आ गए। अब इसको कर लेते हैं तो देखो क्या मिला, two upon one minus x one plus x equivalent to a is one upon one minus x plus b one upon one plus x, यही इसका आंसर आ गया। तो होपफुली आपको लीनियर फैक्टर्स को किस तरह से पार्शियल फ्रैक्शन से सॉल्व करते हैं वो मैंने आपको बता दिया। अब हम पार्शियल फ्रैक्शन का मेथड नंबर टू देखेंगे कि जब हमारे रूट्स रिपीटेड हों और लीनियर में हों तब हम क्या ट्रिक का इस्तेमाल करें। तो वो अब हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you. और आप इस वीडियो से आप बहुत सारे क्वेश्चंस कर सकते हो, तो मैं आपको एक क्वेश्चंस और दे देता हूँ, ट्राई योरसेल्फ, आप अपने आप करिएगा और मुझे आप लोग टेलीग्राम पर भेज दीजिएगा। एक मैं लिख देता हूँ एक दो question, five x plus six upon x minus three x plus six, this is the first. Second, second लिख देता हूं मैं, five upon x minus one x plus two, x upon x plus one X plus two. Enjoy the partial fraction, आराम से आप इसको करिए तो लीनियर फैक्टर आपका क्या हो जाएगा, कंफर्म हो जाएगा। और इसके बाद अगर, अगर आप ये कर लें तो राहुल सर पीडब्ल्यू पर टेलीग्राम पर आप इसके आंसर को पोस्ट कर दीजिए, ठीक है। तो आप लोगों को पार्शियल फ्रैक्शन में आज इतना ही था, आप इसको इस्तेमाल करें। अब जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें मैं आपको बताऊंगा, अगर यहां देखिए इफ, अब नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे if linear factors are repeated, तब क्या ट्रिक लगाएंगे, लीनियर फैक्टर्स आर रिपीटेड। अगर लीनियर फैक्टर रिपीटेड होते हैं तब हम क्या करने वाले हैं, तो लीनियर फैक्टर रिपीटेड का मतलब क्या हुआ, तब हम ये देखेंगे, बता देता हूं अभी। ये आ गए, अब, अब ये आने लगा, इस तरह से रिपीट हो रहे हैं। इसका सॉल्यूशन मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको दूंगा, तब तक आप लोग जुड़े रहिए, ठीक है। अब हम <clears throat> क्लियर है इतना बात, तो आप लोग partial fractions के जो वीडियो हैं जो हमने आपको आगे भी कराने वाला हूं मैं, तो पार्शियल फ्रैक्शन टू देखने वाले हैं अब हम आगे, क्योंकि हमने फर्स्ट आपको समझा दिया है, तो इसको एंजॉय करें। चलिए bye bye, take care, thank you.